क्योंकि लगातार ये कहा जा रहा है आम आदमी पार्टी की तरफ से कि भाई षड्यंत्र था बीजेपी का, बीजेपी के मुंह पे करारा तमाचा पड़ा है, बीजेपी को एक्सपोज कर दिया है, सबक सिखा दिया है कोर्ट के इस ऑर्डर के साथ साथ। लेकिन जितना मैं जानती हूं सप्लीमेंट्री चार्जशीट में किंगपिन बताया गया अरविंद केजरीवाल को, उनकी खुद की पार्टी यानी कि आम आदमी पार्टी को भी उसमें आरोपी बनाया गया है और आज जमानत मिली है। मैं सिर्फ ये समझना चाहती हूं कि जमानत क्या है, किसी तरीके का सियासी जश्न है जो आम आदमी पार्टी मना रही है, क्योंकि ये सिर्फ जमानत है और वो भी अंतरिम जमानत है ये, उसमें भी तीन जजेस की बेंच इसमें चाहे तो बदलाव कर सकती है, ये कोर्ट ने कहा। यहां तक कि उनके मुख्यमंत्री की कुर्सी पर होने को लेकर भी उन्होंने कहा कि हम इसमें कुछ नहीं कह सकते, ये आप पर निर्भर है कि आप उस कुर्सी पर बने रहना चाहते हैं या फिर नहीं बने रहना चाहते।
देखिए पूर्णिमा जी, यहाँ पर तीन विषय हैं। पहला विषय है सेक्शन 19, दूसरा विषय है सेक्शन 45, तीसरा विषय है इसमें जो आपने कहा कि मुख्यमंत्री पद पर क्या उन्हें बने रहना चाहिए नहीं रहना चाहिए, इसमें कोर्ट की जो टिप्पणी आई है।
हम्म
चूंकि मैं एक वकील भी हूं पेशे से, इसलिए मैं इन चीजों को क्लेरिफाई कर देता हूं स्पष्ट रूप से। सेक्शन 19 ऑफ पीएमएलए डील करता है ईडी की पावर ऑफ अरेस्ट, कि क्या वो अरेस्ट करते हैं, कैसे करते हैं।
हम्म हम्म
सेक्शन 45 जैसा भी मेरे बंधु कह रहे थे, इट अप्लाइज टू कोर्ट, वो न्यायालय देखता है और उसमें अक्यूज्ड को यह बताना होता है कि मैं किस तरह अपराध मैंने नहीं किया है।
हम्म
सेक्शन 19 पे आप सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट का हवाला देते हुए ये लोग आज बहुत आतिशबाजी कर रहे हैं, बहुत वो निकाल रहे हैं कि हाँ हम तो बरी हो गए, हम तो बिल्कुल इनोसेंट है, बीजेपी का षड्यंत्र है।
हम्म
सुप्रीम कोर्ट की ही जजमेंट को पढ़ ले अगर, ये चौसठ पेज की जजमेंट है, पैराग्राफ नंबर टू में साफ साफ लिखा है कि हम किसी बेल से नहीं डील कर रहे हैं, हम पावर ऑफ अरेस्ट को कंसिडर कर रहे हैं।
हम्म हम्म
पैरा 88, ये जजमेंट का पैरा 88 है जो मेरे स्क्रीन पर है, ये साफ साफ कंक्लूड करता है that the judgment, this judgment is only for deciding the present appeal and will not be construed as finding on merits of the case allegations.
हम्म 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 हम्म
तो कोर्ट ने इस जो ये लीकर स्कैम है इसके ऊपर किसी प्रकार का मेरिट्स पर अपना कोई भी टिप्पणी नहीं की है।
हम्म
तो उससे यह इन्फरेंस निकालना कि हम तो इनोसेंट और बीजेपी इसमें इन्वॉल्व है, वो सरेआम झूठ है, गलत है।
हम्म
दूसरी बात, ये लोग कहते हैं कि चूंकि कोर्ट ने इनको आज इंटरिम बेल दे दी है इसलिए केजरीवाल साहब तो बिल्कुल ही दोषमुक्त हो गए हैं। यदि इनका यह मत है तो सुप्रीम कोर्ट ने, सेम इसी कोर्ट ने जब मनीष सिसोदिया जी की बेल कंसीडर कर रहे थे तब सेक्शन 45 में अप्लाई किया था।
ठीक है।
सेक्शन 45 में कोर्ट को एक कंसीडर करना पड़ता है कि क्या अक्यूज्ड प्राइमा फेसाई गिल्टी है कि नहीं है।
हम्म
सुप्रीम कोर्ट ने मनीष सिसोदिया जी की बेल एप्लीकेशन को खारिज किया था और कहा था तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए का मनी ट्रेल टेंटेटिवली स्टैब्लिश्ड है।
हम्म
तो क्या आम आदमी पार्टी और इनके नेता आज ये मानते हैं कि हाँ मनीष सिसोदिया ने लिकर स्कैम किया है? क्या ये मानते हैं कि हाँ लिकर स्कैम हुआ है?
हम्म
इसलिए सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के आधार पर जनता को गुमराह करने के लिए ये सारा झूठ और परपंच रचा जा रहा है।
हम्म हम्म
अब तीसरी बात, अभी जो मेरे मित्र कह रहे थे, जो आपने भी प्रश्न पूछा, देखिए, जब संविधान बना था तो संविधान के निर्माताओं ने कभी ये कल्पना भी नहीं की थी कि इस देश में ऐसे मुख्यमंत्री आएंगे, क्योंकि वो दौर ऐसा था जिसमें मोरल वैल्यूज बहुत हाई थे, तो उन्होंने कभी कल्पना भी नहीं की थी कि ऐसे मुख्यमंत्री आएंगे जिनके ऊपर, यही मुख्यमंत्री है ना जो पहले कहा करते थे कि यदि आपके ऊपर एक एफआईआर है तो आप एक पीएन बनने लायक भी नहीं है, आपको सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
आज मुख्यमंत्री के पद पे बैठे हैं, एफआईआर छोड़ दीजिए, सीबीआई ने अरेस्ट किया, उसके बाद सीबीआई ने क्या किया, सीबीआई इनको कोर्ट लेके गई, रिमांड मांगा, और रिमांड किसने दिया? रिमांड तो कोर्ट ने दिया ना।
हम्म, हम्म।
अगर ये न्यायालय पे इतना विश्वास करते हैं तो रिमांड तो कोर्ट ने दिया, ये देखते हुए कि हाँ इनके खिलाफ एविडेंस है, पर आज इनके ऊपर एफआईआर है, ये कस्टडी में है, उसके बावजूद भी मैं पद का इस्तीफा नहीं दूंगा।
हम्म।
तो जो संविधान निर्माताओं ने कभी ये कल्पना नहीं की थी कि इस प्रकार का व्यक्ति भी आएगा और ऐसा कोई प्रोविजन ना कॉन्स्टिट्यूशन में ना रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में है कि सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट करे कि हाँ आप अपना पद छोड़ दीजिए।
हम्म। ठीक है, लेकिन लेकिन वो वो जाहिर है कि वो तो इन इन्हीं का फैसला है ना, ये तो इन्हीं का फैसला है ना अमित जी कि मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बने रहते हैं या नहीं बने रहते हैं, ये तो ये तो इन्हीं का फैसला है सीधे तौर पर कि वो बने रहते हैं या वो नहीं बने रहते हैं।
इस, इस, इसीलिए मैं उसी पॉइंट पे आ रहा था, इसीलिए आज माननीय सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कहा कि यह डिसीजन arvind kejriwal जी को लेना है कि क्या वो पद पे रहना चाहते हैं नहीं रहना चाहते, क्योंकि जिस प्रकार की कंडीशंस लगाई हैं कि ना आप कार्यालय जा सकते हैं ना आप सचिवालय जा सकते हैं, बताइए दिल्ली की जनता का काम कैसे होगा?
जी, यही कोर्ट ने, हाँ हाँ, ठीक है। हम्म।
बताएं मुख्यमंत्री की या उनकी पार्टी के दल के बाकी नेता कि यदि फाइलों पे मुख्यमंत्री के साइन नहीं होंगे तो दिल्ली सरकार चलेगी कैसे?
हम्म। हम्म।
तो आज ना दिल्ली की चिंता है ना दिल्ली के देश नागरिकों की चिंता है, चिंता सिर्फ अपने पद की है कि कहीं मेरा पद ना चला जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसीलिए माननीय सुप्रीम कोर्ट ने यह अपेक्षा की और उन्होंने कहा कि केजरीवाल साहब का यह स्वयं का निर्णय है, या पहले हाईकोर्ट भी कह चुका है कि एग्जीक्यूटिव का निर्णय होता है, हम इसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
पर जो झूठ और परपंच रचाया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे।
जल्दी से इसका काउंटर, जल्दी से इसका काउंटर चिराग सेठी जी आपसे लेना चाहूंगी, फिर अनुज आत्रेय जी, राकेश जी आपके पास आती हूँ। जल्दी से इसका काउंटर देंगे चिराग सेठी।
बिल्कुल बिल्कुल। अमित जी ने बहुत सारी बातें बोली, मैं सिर्फ इनको एक लाइन पढ़ के सुना रहा हूं। मैंने भी सेक्शन 45 खोला हुआ, ये तो लॉयर है, मैं तो लॉयर नहीं हूं।
हाँ। हाँ।
या तो पब्लिक प्रोसिक्यूटर बेल को अपोज करता है या the court is satisfied that he is not guilty of such offence. मैं लॉयर नहीं हूं, ये मुझे बता दें कि अगर मैं कुछ झूठ बोल रहा हूं या अगर कोई बहुत बीमार है तो आपको उन केसेस में बेल मिलती है।
हम्म।
पहली चीज इन्होंने ये बोला कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, अगर कोर्ट सेटिस्फाइड नहीं था तो कोर्ट बेल नहीं देता, पहली चीज। उसके बाद इन्होंने मनीष जी की बात करी, मनीष जी के केस में भी थोड़े दिन पहले की बात है, जज साहब ने जब बोला था कि आपका ट्रायल खत्म क्यों नहीं हो रहा, आपको कोई एविडेंस नहीं मिल रहा है, आप कर क्या रहे हैं, ये कोर्ट से इनको लताड़ा गया था उसके लिए।
हम्म। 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 हम्म।
और ये बात आज अमित जी नहीं बोलेंगे क्योंकि इन्हें पता है कि कोई रिकवरी नहीं हो रही है।
हम्म।
आज कोर्ट में ये बात कर रहे हैं 100 करोड़ रुपए की, अभी ये बोलते हैं 338 करोड़ रुपए, 338 करोड़ रुपए के प्रॉफिट की बात हुई थी।
हम्म। हम्म।
अगर प्रॉफिट की बात हुई थी तो वो प्रोसीड ऑफ क्राइम होता है।
हम्म।
अगर प्रोसीड ऑफ क्राइम था तो सारी कंपनी के सारे डायरेक्टर्स के साथ सारा पैसा जब्त क्यों नहीं किया गया?
हम्म। लेकिन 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 चिराग सेठी साहब, बात यह है ना कि जितने भी कोर्ट की तरफ से ऑर्डर आते हैं उसमें जो हमारे को सूट करता है हम उनकी बात तो बढ़ चढ़ कर करते हैं, जो हमको सूट नहीं करता है या हमारे खिलाफ जाता है हम उसकी बात नहीं करते, फिर वो चाहे कोई भी करे।
क्योंकि वो प्रॉफिट था।
क्योंकि अगर मैं हाईकोर्ट की बात करूं, आप तो लगातार कह रहे थे ना कि हाईकोर्ट, हाईकोर्ट की तरफ से फैसला है, उसके बाद आप सुप्रीम कोर्ट पहुंचे और हाईकोर्ट ने माना कि गिरफ्तारी सही थी, जिसको लेकर आप बार बार कोर्ट का दरवाजा खटखटा रहे थे कि भाई गिरफ्तारी पूरी तरीके से गलत है।
नहीं, ये पूर्णिमा जी, सुप्रीम कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि ऐसा
जी हाँ, हाँ।
ऐसा प्रेसिडेंट हमने नहीं देखा कि ऑर्डर आने से पहले उस पर स्टे लगा दिया गया।
हाँ।
ये Supreme Court ने बोला, हमने नहीं बोला।
हम्म। लेकिन यही Supreme Court थी, यही Supreme Court थी सर जिसने ये भी साथ में कहा था, ये भी साथ में कहा था, आती हूँ अमित जी, साथ ही ये भी कहा गया था कि अगर ऐसी ही बात है तो खुद आप आम आदमी पार्टी को इसमें आरोपी क्यों नहीं बना देते?
नो।
फिर सप्लीमेंट्री चार्जशीट में हुआ यही ना कि आम आदमी पार्टी आपकी पूरी की पूरी पार्टी के अस्तित्व पर संकट है। अमित जी मुझे थोड़ा सा समय दीजिएगा, मेरे पास दो मेहमान और हैं, उनसे भी मुझे ओपनिंग स्टेटमेंट लेना पड़ेगा। सबसे पहले अनुज आत्रेय साहब आपके पास आती हूँ। इस पूरे घटनाक्रम को एक सियासी मोड़ देने की कोशिश क्यों की जा रही है? ये बीजेपी की हार है, कोर्ट ने बीजेपी को सबक सिखा दिया है, सत्यमेव जयते, अरे बरी नहीं किया है, अभी सिर्फ अंतरिम बेल दी है और अंतरिम बेल देने के अपने आधार हैं। आप ED की कार्रवाई से संतुष्ट नहीं, CBI जो कर रही है आप कहते हैं कि बीजेपी के इशारे पर कर रही है। कोर्ट ने भी तो कुछ कुछ पॉइंटर्स ऐसे शामिल किए जिस जो, जो विचार योग्य हैं, जिसको खुद आम आदमी पार्टी को जिन पर विचार करना चाहिए, सोचना चाहिए कि भाई ये टिप्पणियां आई तो क्यों आई।
देखिए पूर्णिमा जी, हमारा स्पष्ट मानना है कि जो भी मामला जब न्यायालय के विचाराधीन होता है और न्यायालय अपने विवेक के आधार पर कोई निर्णय लेते हैं तो उस पर हमें ज़्यादा टीका टिप्पणी नहीं करनी चाहिए।
हम्म।
जो भी न्यायालय का निर्णय है उसको स्वीकार करना चाहिए।
हम्म।
लेकिन हमारा एक तरफ कांग्रेस पार्टी का ये भी मानना है कि जो दोषी है, कोई भी व्यक्ति है, चाहे छोटा हो या बड़ा हो, अगर उसने दोष किया है, उसने कोई भी गुनाह किया है, निश्चित तौर पे उसकी जगह जेल में होनी चाहिए। हाँ, और अगर कोई निर्दोष है और निर्दोष को आप जबरदस्ती जेल में रखना चाहते हैं तो कांग्रेस पार्टी उसका भी विरोध करती है। निर्दोष को निश्चित तौर पर जेल में रखना चाहिए।
हम्म।
यहाँ इस शराब मामले में एक चीज तय है, सब मानते हैं कि इसमें भ्रष्टाचार हुआ है, ये नीति गलत थी, इसमें कहीं कोई किसी को शक शुबा नहीं है।
हम्म। हम्म।
यहाँ तक कि आम आदमी पार्टी की सरकार ने भी माना कि ये नीति गलत थी, उनकी बनाई हुई नीति उन्होंने खुद अपने आप छह महीने के अंदर वापस ली।
हम्म। वापस ले ली। हम्म। हम्म।
अगर नीति ठीक होती तो उस पर अड़े रहते और उसको आगे चलाते। उन्होंने खुद स्वीकार करा एक तरह से। दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि 144 करोड़ रुपए की जो है लाइसेंस फीस जो है वो वापस की गई, आ, कई सैकड़ों करोड़ रुपए का इसमें भ्रष्टाचार हुआ, लेकिन अभी तक दो साल से ऊपर हो गए, कोई भी चीज सिद्ध नहीं कर पाए हैं, ये एजेंसी सिद्ध नहीं कर पाई हैं, कोर्ट के बावजूद, बार बार कहने के बावजूद नहीं सिद्ध कर पाए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो इससे यह सिद्ध होता है कि इसमें ये भ्रष्टाचार की पोल नहीं खोलना चाहते, कहीं ना कहीं पॉलिटिसाइजेशन करना चाहते हैं और ब्लेम गेम खेलना चाहते हैं।
हम्म। तो आपके लिए तो ये ज्यादा दिक्कत की बात होगी, क्योंकि ये भ्रष्टाचार के आरोप तो सबसे पहले आप ही ने लगाए थे।
नहीं, हमारे लिए क्या दिक्कत है?
हाँ।
हमने जो आरोप लगाया उसके आरोप के आधार पर हमने तथ्य दिए, उन तथ्यों के आधार पर मुकदमे की जांच चल रही है, उन्हीं तथ्यों के आधार पर जो है ये, ये एफआईआर हुई है।
हाँ। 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 हाँ।
लेकिन जो आगे इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं, अब ना जाने वो किसके दबाव में किस प्रकार से काम कर रहे हैं, पिक एंड चूज करके काम कर रहे हैं, ये तय है।
ये आपने बड़ी अलग बात बताई है। इस पूरे अभी तक जितनी चर्चाएं हो रही थी उसमें आत्रेय साहब ये बड़ी अलग बात आपने बताई कि बीजेपी नहीं चाहती है कि सबूत मिले, और अपने, मैं वही बत, आप, मैं बता रही हूं, आप आम आदमी पार्टी एक तरफ कहती है कि बीजेपी के इशारे पर ईडी और सीबीआई काम कर रहे हैं और अपमानजनक जो, जो भी अरविंद केजरीवाल की तरफ से कहा गया कि कितने अपमानजनक तरीके से उनको गिरफ्तार किया गया, उनके साथ व्यवहार किया गया, तमाम बातें उन्होंने कही।
देखिए, मैं उसके पीछे मैं पूरी बात करता हूं, मैं उसके पीछे कुछ
लेकिन अब आप ये कह रहे हैं कि नहीं नहीं, बीजेपी नहीं चाहती है कि ईडी सीबीआई कोई सबूत जुटा पाए अरविंद केजरीवाल को लेकर।
नहीं, देखिए मैं ये नहीं कहता हूं बीजेपी नहीं चाहती है, मैं निश्चित, मुझे बोलने दीजिए, हाँ मेरा मेरा जो मतलब है मुझे कहने दीजिए ना, मेरी बात मुझे स्पष्ट करने दीजिए।
ये मैं, हाँ नहीं, आपका मतलब यही था सर। हाँ नहीं, मैं इतना तो सर मैं भी समझती हूँ ना कि बातों का मतलब क्या है, मैं बिटवीन द लाइंस तो रीड कर नहीं रही, जो आपने कहा मैंने उसी को रीड किया और मैंने बाद में किया, मैंने बाद में कहा उसको।
पूर्णिमा जी नहीं, मुझे बिना कहे मत समझिए ना आप, मैं कुछ मैं कहने जा रहा हूं, अभी मैंने कहा ही नहीं है पूर्णिमा जी, मैं कहने जा रहा हूं, मुझे कहने का अवसर तो दीजिए।
बोलिए बोलिए।
देखिए इस मामले में जो ईडी ने जो अपनी एफआईआर दर्ज की, साउथ लॉबी का बहुत बड़ा इसमें हाथ डाला गया और शरद रेड्डी नाम का एक व्यक्ति, उसको इस मामले का मेन किंग पिन पाया गया।
हम्म हाँ। हम्म हम्म हम्म
बताया गया कि ये बहुत बड़ा इसमें मेन किंग पिन है, इस, इस नीति में जो जितना भी भ्रष्टाचार हुआ है उसका, उसके इर्द गिर्द इसके हुई है।
हम्म
क्या कारण है उसको जमानत मिल गई?
हम्म
उसके पीछे कारण जो निकलता है कि बीजेपी को इलेक्टोरल बॉन्ड मिलते हैं उससे 60 करोड़ रुपए के, और तभी उसके बाद उसको जमानत मिल जाती है।
हम्म अच्छा।
और इन्हीं इसी साउथ लॉबी का एक आदमी बीजेपी के अलायंस पार्टनर के साथ वहां पे लोकसभा का चुनाव लड़ता है।
हम्म हम्म
दूसरी इसमें एक और जो चीज निकल के आई, जो भारतीय जनता पार्टी का इसमें जो कहीं ना कहीं, उनका भी इसमें कहीं ना कहीं मिलावट इसमें नजर आ रही है कि एक सोम डिस्टिलरी प्राइवेट लिमिटेड नाम की एक कंपनी थी जो मध्य प्रदेश की बीजेपी की सरकार ने ब्लैकलिस्टेड कर रखी थी और वो यहां पर उसको लाइसेंसेस दी गई।
हम्म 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 हाँ। हाँ। हाँ
ये वही सोम डिस्टिलरी है जो भारतीय जनता पार्टी को 2 करोड़ रुपए देती है।
ठीक है ठीक है।
जिस समय ये नीति लागू हुई, मुझे, मुझे बहुत इंपॉर्टेंट बात करना चाहूंगा, मुझे 30 सेकंड और दीजिए, मुझे 30 सेकंड और दीजिए, 30 सेकंड दीजिए, मैं आपके दर्शकों के लिए इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूं।
हाँ मैं समझ गई सर, लेकिन हेडलाइंस के लिए भी जाना होगा और दो मेहमानों से मैंने अभी तक प्रतिक्रिया नहीं ली है। हाँ बोलिए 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 सर बोलिए।
जब ये 2020 में जिस समय जब पूरे देश में लॉकडाउन चल रहा था, कोरोना की महामारी चल रही थी, लोग अपने घरों में कैद थे, उस समय ये नीति बनाई गई, उस समय ये देश में दिल्ली में नीति लागू की गई।
हाँ हम्म ठीक है।
लेकिन किसी ने ये नहीं स्पष्ट किया कि आखिर क्या आवश्यकता थी उस समय, क्यों एक के साथ एक शराब की बोतल बांटी गई, कहां।
हम्म हम्म ठीक है ठीक है, बहुत सारे आरोप हैं।